अजी गुदिवनिंग लास्ट तो बच्चे इन दे लास्ट लेक्च्चर वी डिस्कस अबाउट रेफ्रेक्शन ओफ लाइट जो एंड रिफ्रेक्टिव इंदेक्स तो बच्चे इस क्लास में बच्चे आज हमने डिसकस करना है नुमेरिकल्स बेस्टों रिफ्रेक्टिव अज देक्स सब्सक्राइब गें लेकिन व्रेक्शन से पहले बच्चे आपको कंस्ट बहुत अच्छे से क्लियर ओना चीह तो लास्ट वीडियो को बहुत अच्छे से लेखे पहली बात दूसरी बात बटे कि जो numerical में अभी आपके पास है ना बेस भी रहाँ एक फाइल numerical की जो की unsold numerical की sheet है जिसको सभी numerical को मैं यहाँ पर अभी solve करवाँगा तो आपने पहले numericals के statements को note down कर लेना है वो sheet आपके सामने हो ठीकिए उसके बाद फिर आपने statement जैसे मैं पढ़ रहा हूं वैसे पढ़नी जैसे आपने last numerical में किया था ठीकिए जैसे ही मैं numerical की statement पढ़ता हूं तो आपने यह में sheet से numerical की statement पढ़नी है और साथ-साथ ऐसे करना है ठीकिए पहले note-down नहीं करना है पहले यह हैज आपको सबसे पहली बात बत्चे रिफ्रेक्टिव इंडएक्स के बारे में हमने यह जानी थी कि सम्मान दीजिए कि कोई रे वफ लाइट चीके जैसे यह अपने पास मेडियाम था एयर और यह अपने पास मेडियम था ग्लास ब्लाइट कोई कहा आ रही है ग्लास आ मेडियम में आ रहे है तोएर बżymont गार मिडियम था इसके डैंस्टी में जो है एर रिड palavras मलेंट की वहाल HEY ona यह लाइटर मुड़ीम इसकी न्जिका तरह प्ल्कित घ्सक्ति घ्दबý को है इसके जीफ ARE जादा है। और ये था angle of reflection इतनी बात या में last lecture में बहुत बार कर ली थी आप एक बात सारा समझेना यदि मुझे refractive index यहां से find out करना है तो बटे पहली चीज़ तो यह है आप मुझे बहुत ध्यान से बहुत बहुत क्लियर कट एक बात हिंदी में सुन लेंगे बच्चे क्या कि जब भी ray of light air to glass आएगी तो बटे refractive index दो आपको given होगा statement के इंदर वो refractive index बटे उस medium का given होता है जिस medium में ray of light बाद में enter की है तो आप मुझे बताओ ray of light बाद में enter कौन से medium में की है glass में enter की है तो यहां पर refractive index दो आएगा ना बटे वो किसका आएगा glass का आएगा with respect to air refractive index of glass with respect to air इसको ऐसे रिप्रेजेंट कर लेता हूँ पूरा मैं लिख देता हूँ एक मुनेट के लिए refractive index of glass और with respect to air ऐसे रिप्रेजेंट करता है इसका मतलब एक बात आप लोग समझ जाओ कि जो रेयो फ्लाइट क्या है कि रेयो फ्लाइट कहां से कहां गई है एर टूग्लास रियो फ्लाइट ट्रेवल एए एर टू घ्लास जब्री रिए और टू गलास ट्रेवल गरेगी तो रिप्रेक्टिम नेक्स ग्लाइगा में इस प्सौ टू एर और इसका फोंबला क्या था सायन ई डिवाइड बई सायन आर यह सायन आई और सायन आर की वैल्यू आपको दी गई होगी पेपर गहें नर यह ओर रिफ्रक्टिव नेग्स कूछता है तो चिंद इसे भी अम नुमेरिकल करें में दूसरा यह यह आई और आर नहीं दी हों है तो निखाल लेगे आप लोग तो बच्चे आप मुझे बताएं मैं यह माल लेता हूं कि speed of light in air air के अंदर speed of light की value for example मैं माल लेता हूं small letter c से represent करते हैं मैंने आपको chapter की प्रिकों starting में यह बाद समझाई थी क्या समझाई था सबसे पहली चीजी हां मैं लिख रहो point number one sir speed of light speed of light in air या फिर आप कह सकते और वैक्यूम speed of light in air और वैक्यूम कितनी होती थी sir 3 into 10 की power 8 meter per second होती थी ठीके और इस speed of light को आप represent किससे करते थे sir small letter c से small letter c से इसको represent किया जाता था तो मैंने क्या लिखा यहां पर किसन यहां पर क्या एगी speed of light in air divide by speed of light in glass glass के अंदर जो speed of light होगी तिकनी उसको मैं दिखा देता हूं V speed of light को V से V glass सब नहीं बात V का मतलब speed V is a symbol of speed speed of light in medium glass बोलो यह formula सामन में आभी है sir पहला formula जो हर एक उसमें लगेगा sir पहली चीज़ क्लियर होगी है पका चलिए अब एक और बात जरा समझेंगी for example इसी diagram से यदि मैं बात करूं तो बटे आप मुझे यह बताओ कि एक medium glass है और एक medium क्या है air बटे जब भी एक medium glass हो और दूसरा medium air हो ठीके यदि दोनों में से एक medium यदि air है दोनों में से यदि एक medium air है तो इस वाले refractive index को हम कहते हैं सरीए absolute refractive index है ग्लास का ठीके इसको क्या नाम दिया जाता है absolute refractive index if one of the medium if one of both the medium is air or vacuum then the refractive index is known as absolute refractive index clear हो गई यह बात तो चलिए इस बात को एक बार फिर से देख लेते हैं तो पहली चीज़ को यह पॉइंट में यहां पर अप्ली देता हूं इसको यहां से मिटा कर गए अब आप लोग मिझे साथ साथ बोल कर बताएंगी मैंने क्या बोला sir if ray of light going from air to glass यदि air to कह जा रही है ग्लास में जा रही है ठीके तो पहले refractive index किसका आएगा देन refractive index किसका आएगा glass का आएगा और with respect to किसके आएगा air और इसका formula क्या होगा या तो आपको sign or r sign i or r value नहीं दी गई है तो फिर आप formula क्या लगाएंगे सब speed of light in air speed of light in air divide by speed of light in glass speed of light in glass बुलू और इसका symbol क्या कैसे भूं करेंगे speed of light in air को c से और speed of light in glass को v नीचे glass लोगे c is the speed of light in air या फिर speed of light in vacuum वह प्रोक्सिमेटली सेम होती है इसकी value बटे आपने learn कर लेंगी है 3 into 10 की power 8 meter per second बस यह एक ही value याज़दरनी है आपने बस कि speed of light in air or vacuum 3 into 10 की पावर 8 meter per second होती है बुलू ही फिर्स फोर्मॉला सब्ना आगया अब एक बूर बात जा रहा है समझ रहा है एक्जांपल से आपको सारे कंसब कर रहा हूं फिर से फॉर एक्जांपल मान दीजिए बिटे फिर से वही बात यह अपने पास एक मेडियम है water इस फोर एक्जांपल मैंने माल ज़िए यह मेडियम है अपने पास water और यह मेडियम है glass ठीक है यहां पर यह मेडियम था water और यह मेडियम था क्या glass अपना ray of light ट्रेवल कर रही है glass water से glass लो यह दो यह incident ray होगी यह आपके पास refracted ray होगी आप मुझे दाओ water of glass में से lighter medium कों से water और denser medium कों से यह glass है ना denser medium कों से यह glass है तो आप मुझे बताओ अब की बार ray of light कहां से का दा रही है water to glass दा रही है सेम वही बात तो refractive index किसका आएगा बटे जिस medium में ray of light बाद में दिये जिसमें reflected रहे है तो किसमें यह बाद में glass में तो refractive index किसका आएगा यह glass का और with respect to किसके आएगा water तो अब मुझे बताओ यहाँ पर formula कह लिखो या तो sign I upon sign R होगा यदि यह sign I और sign R नहीं दिया रहा है question में speed की time में question आजाता है तो आप यह कहेंगे सर्थ तो फिर यह होगा speed of light किसके उपर आएगी water ली चीके तो speed of light in water को V water से represent कर लिया मैंने और glass को V glass speed of light in medium water divided by speed of light in medium glass तो बच्चे यह बात मैं समझाना चाहरा था अब एक बात दोनों में difference देखो जा रहा आप मुझे बताओ पहले वाले case में जो हमने किया था तो एक medium प्या था air यहां पर दोनों में से कोई भी medium air है दोनों में से कोई भी medium यदी air नहीं है यानि कि ray of light water से glass में जा रही है diamond से glass में जा रही है diamond से plastic में जा रही है kerosene oil से water में जा रही है यानि कि कोई भी medium हो लेकिन दोनों में से कोई भी medium air नहीं है दोनों में से कोई भी मेडियूम वैक्यूम नहीं है तो फिर आप ऐसे रिफ्रेक्टिव इंडेक्स को इस रिफ्रेक्टिव इंडेक्स को आप खाएंगे सर यह रिलेटिव रिफ्रेक्टिव इंडेक्स है ठीके चलिए इस बात को मैं यहां पर नोट डाउं कर देता हूं एक बात क्लियर हुई आपको जब भी मैं स्टेटमेंट में यह बोलूं सर एबसल्यूट रिफ्रेक्टिव इंडेक्स ओवोटर इस 1.3 तो आपने यह बात क्लियर कर लेनी है आपसल्यूट रिफ्रेक्टिव लेक्स ऑपके जब इसका मतलब की रेवी और दूसरा मेडियम है और बीर्षर Спट्रोगें यह होगा dudey n coach for us दॉसरा मेडियम होगा एक यह ही और एदर स र सय्तों 20 लोग्त Judge यह लगीज़ है। लुपस आपसलूट रफ्रीक्टिव निए इवाध है। क्योंकि एक मीडियम क्या है। एयर है। पकब तीसरी बात क्या समझाईब सर्माने। यदी एक मीडियम जैसे फूर एग्जाम्पल गवाद है। तो refractive index किसका आएगा, then तो फिर किसका refractive index आएगा, then refractive index किसका आएगा, भाई, ये glass का आएगा, with respect to water ठीके, और formula क्या होगा, या तो क्या होगा, sin I divided by sin R, या फिर formula क्या होगा भी, speed of light in medium glass, speed of light in water, divide by speed of light in glass, इसको कैसे पुझन करेंगे, V water, divide by V glass, बोलो, ये कर्चप समझ में आगया है बटे, पक्का, चलिए, आप आप लोग मुझे बहुत ध्यान चे समझे इसको कैसे रीडि करते थे, सर्फ्रेक्टिव नेक्स ओफ ग्लास, with respect to water, ठीके, रीडिक्स ओफ ग्लास, with respect to water, ऐसे ही रीडि करते थे इसको, तो आब आप मुझे बताऊ सर्फ, जिस medium का रीफ्रेक्टिव नेक्स निकाल रहें, किसका निकाल रहें, इस रिफ्रेक्टिव नेक्स का रहें, आपके पेपर में पुछी जाती है, सर्फ इस relative रिफ्रेक्टिव नेक्स और वट इस absolute रिफ्रेक्टिव नेक्स, तो आप लोगों ने यह बात समझ लेंगी है, जब दोनों में से कोई भी medium, air और vacuum ना हूँ, दोनों ही medium other than air और vacuum है, तो फिर आप क्या कहीं जी सर्फ उसको relative रिफ्रेक्टिव नेक्स, यह थी ऐसे बात समय ने तो ऐसे समझ लोग फॉर एक्जाम्पल यह देखो, यह호ahren की, ray of light कहां से काा ट्रैवल कर रही है, आप मचें बुताओ ray of light कौन से medium से कौन से medium सेική डमपल कर रही है, 1 से कहा जा रही है, 2 में जा रही है महीं महल लेता हूं सर्फ सर्फ इस medium 1 में speed of light जो हूँ, वश थे में 2 में speed of light जो कितनी है, है मीडियम वन स्थिए निमा स्थीन डिभी अब एक बात आप सामझेंगे से रिफ्रेक्टिव इंडिक्स कोने अदी रिस्पेट व्यग्यम वी रिस्पर्ट फूर्ट जो किसकी तुम्लाइग या तो सैनसा एक आतों साइन आर कि यहीं दिया गया है तो आप क्या बहुन में कि speed की terms में बताओ, speed of light किसके आईगी, medium 1 की उपर आईगी, medium 2 की कहाईगी, नीचे. So, speed of light in medium 1, divided by speed of light in medium 2. Last lecture में मैंने आपको ये बात समझाई थी. बोलू, ये बात समया गई? अच्छा, इसका reverse देख लो, यदी refractive index, पहले ताप इसी concept से एक बात समझो, कि साथ, जिस medium का refractive index निगाला, किसका निगाला medium 2 का, with respect to medium 1, तो जिस medium का refractive index find out किया, हमने, that is medium 2, बटे, उसके अंदर speed of light जो है, वो कहा है, denominator में है, ठीके? तो आपने यहां से क्या समझा, कि refractive index of a medium is inversely proportional, वो denominator में है, ठीके? यानि कि जितना यह refractive index जादा होगा, उतनी ही, इसके अंदर speed of light क्या होगी? कम होगी, तो यह बात में सम्झाना चाहरा था, इस बात को आप लोग नोट डाउन कर लेंगे, कैसे कर लेंगे, देखो दोना, जैसे मैं यहां पर लिखा, कि refractive index, प्रब्सक बेंगे, 0, found high pulse. रिखा, रिखा बम्म्म्म्म्म्म्मण. ओदिखा बातting क्याओ, डिखा, अधिज ऑर फ low ऐ audio energy 1985 स deposit 25. तो देखा, पीनिम्म्म्म्म्म wचाॸ. वर दिखा, वमम्म्म्म्म्म्म्म्म्, आप आप लिखा, खे release बात्स, इसको दो बार रेटिकर के लेख लेना चिके इसका कहने का है कि इसका रहसी प्रोकल कर देंगे फाइब इस लेखा वाएगा पांच वाते यादर कर लेंगे पहले पक्काम तो किसको दिया नगने चिके आगे देखें पहले चलो बिटे मैं पांच चंसप्टी पहले लिखवा रहा हूं फिर एक दू नुमेरिकल और भी है जो अलग कंसेप्ट पर है इसी के ऊपर ही पॉइंट नुमेरिकल कर लेता है एक दो इन टोपिक्स के ऊपर चिके जहां पर यह कंसप्टी यूज होंगे चिके चली तो फर्स नुमेरिकल हम प्रीड करते हैं फर्स नुमेरिकल जो है उसमें यह लिखा हुए बहुत ध्यान से एक एक लाइन में पढ़ रहा हूं एक वी म फ्लाइट पाउसिस फ्रोंड एंटू सबस्टांस एक्स एक बीम अफ्लाइट एव ए से कहां रही है खोई सबस्टांस है कोई मेडियम एक्स हमें नहीं पता कों सब नुम्हें है यानिकि वो क्या कहरा है सर्फ डुमेरिकल लूमबर फर्स्ट वो कहरा है सर्फ एक रीम उफ लाइट है वो एयर मीडियम से एयर मीडियम से कहाँ ट्रेवल किये इन्टू एस सब्स्टांस एक्स मेडियम है ठीक तो आप मुझे बताओ if the angle of incidence be 72 degree angle of incidence यानि कि angle i की value है 72 degree and angle of refraction is and angle of refraction is 40 degree angle of refraction कितना है 40 degree है आगे कुछा calculate the refractive index of substance x तो आप बतेए इस substance x का refractive index क्या होगा तो आप मझे बताऊ से refractive index दो आएगा वो x का आएगा with respect to किसके आएगा air के with respect to air वो किसके इक्वल होगा sine i divide by sine r के इक्वल होगा वो लो होगा के नहीं होगा अब sine i की value sine i का मतलब कहा है sine 72 degree angle कितना है यह 72 to sine 72 degree angle r angle r कितना है बते 40 degree तो sine 40 degree यह जाएगा यह आपि ठीके आप देखो मैंने आपको बताया गान सभी इनकी values आपको given होती है तो देखो इसी statement में last में लिखा हो है given that sine 72 degree is equal to 0.951 दी गई यह value दी गई है value sine 72 degree की value कितना है 0.951 यह बते आपको given है यह value ठीके divide by अच्छा sine 40 degree की value कितनी है sine 40 degree value given है 0.642 0.642 0.642 बुलू ठीके यह value मैंने यहाँ put कर दी है बस अब इसको solve करेंगे solve करेंगे तो decimal से decimal क्या हो जाएगा cancel हो जाएगा फाइनली solve कर लेंगे इसको fraction को clear? ताकि हमारा time भी जादा ना लगी तो बो फस्स numerical संग में आगे यह फस्स numerical था अपको इसको note-down कर लेंगे pause करके और इन सभी points को note-down कर लेंगे pause करके क्योंको मैं रब कर दू अभी चिके? बोलो clear होगी बाती है नेक्स देखते है pause कर लेंगे वीडियो को इनको note-down कर लेंगे जल्दी कर लेंगे नेक्स नुमेरिकल देखते है नुमेरिकल नमबर टू तो सेकंड नुमेरिकल ने आप लोग statement डेट करना स्टार्ट करें जल्दी से कि क्या given है कि हमें क्या given है क्या हमने find out करना है main बात यही है कि given क्या है और find out क्या करना है बस इतनी बात पता लगाने है कि लाइन को बिल्कुल word को आपने ध्यान से पढ़ना है जैसे मैंने first second नुमेरिकल देखी जड़ा एक इक बात आपको clear होगी पिल्कुल वो अच्छे समझ में आएगी light enters from air into glass light enter की है sir air medium से यह air medium था और वो enter की है glass वाले medium यह मैंने glass medium बना लिया sir ray of light enter की है कहां से कहां air से कहां enter की है glass में तो towards normal band हो जाईगी जब भी ray of light ray rar से dancer में जाईगी towards normal मैंने band करती sir यह आपके पास incident रहती यह आपके पास refracted ray है बोलो clear है चलिए इसने क्या बोला sir light enters from air into a glass मैंने इतनी बात बना लिया sir air से कहांगे यह glass having refractive index 1.50 having refractive index देखो जरा ध्यान से यहां सबर करते है having refractive index and is equal to 1.50 बोलो यह refractive index की value तो बटे आप मुझे बताओ सोचकर यह refractive index किस medium का है यह refractive index air का है नहीं चाहे यह refractive index glass का है बिल्कुल क्योंकि ray of light का इंटर किये glass मेंटर गिये तो यह refractive index है glass का with respect to air यानि कि यह absolute refractive index given है क्योंकि एक medium तो air है क्योंकि आपको given है आगे पढ़े what is the speed of light in glass आपने find out क्या करना है आपने find out यह करना है speed of light in glass जिसको मैं represent कर लेता हूं V glass जिसको मैं represent कर लेता हूं इसकी value यह find out करनी है चलिए आपने आपने reflective index of glass with respect to air का formula बताओ जल्दी से ओक किसकी speed of light उपर आएगी reflective index of glass with respect to air तो speed of light air की उपर आएगी मैं अभी लिखवाया भी ना उपर speed of light in air तो उपर आजाती है numerator में divide by speed of light in speed of light in glass कहा जाएगी नीचा जाएगी इसको symbol क्या थे इसका symbol थे था C और इसका symbol क्या था V glass symbol represent कर लेए speed of light in air को C से represent करता है small letter से और इसको glass से आप मुझे बताएगी इसकी value क्या given आपको 1.50 तो 1.50 को 1.5 देख सकता हूँ is equal to C की value आपको पताऊ नीची 3 into 10 की power 8 meter per second divide by speed of light in glass बते ये value हमें find out करने है 1.5 नीचे चला जाएगा speed of light in glass is equal to 3 into 10 की power 8 divide by 1.5 बुलवाजाएगा अब मुझे बताऊ ये 1.5 से ये 2 पर कैंसिल हो रहे 1.5 के उतर 1.5 1.5 तो 2,3 होता है तो 2 पर कैंसिल होगी है पर के एक एक बार जहांते समसले है बस फॉम्ला आपको पता होना चाहिए सब जिस मीडियम का रेफ्रेक्टिव निकालते हैं उस मीडियम के अंदर speed of light को नीचे पुट किया जाता है और जिसके with respect निकालते हैं उसकी speed of light कहा आती है उपर आती है यह फॉम्ला होता है यानि कि speed of light इस मीडियम की जिसका निकाला है हमने ग्लास का वह डिनोमिनेटर में आती है यह इन्वर्सली प्रोशनल होता है एक दूसरे की चलिए नेक्स नुमेरिकल पर चलते है नुमेरिकल नंबर 3 चलिए नुमेरिकल नंबर 3 देखिए ज़रा क्या गीवन है बेल है सर, speed of light in water is 2.25 into 10 की पावर 8 meter per second speed of light in water मैंने लिए यहाँ पर speed of light in water speed of light in water जिसको मैं दिखा देता हूं VW से VW दिखा देता हूं speed of light in water 2.25 into 10 की पावर 8 meter per second बोलो ही है चलिए calculate the absolute refractive index of water absolute refractive index of water find out करना है absolute refractive index of water absolute refractive index of water वो ध्यान से मैंने बात समझाई थी अभी देवो सर absolute refractive index निकालना है किसका water का तो एक medium तो आपको पता लगया water है क्या होगा यदि यह absolute word आए तो दूसरा medium obvious होता है कि वो air ही है क्या है air है यानि with respect to air निकालना है absolute refractive index का मतलब ही क्या है कि आपने refractive index निकालना है water का और किसके respect निकालना है with respect to air और vacuum दोरों में से कोई भी यानि कि यह आपको find out करना है पामजबत यह refractive index of water with respect to air is equal to किसकी equal होगा पता ही है speed of light in water iu पर नहीं आएगी क्या होगा सब speed of light in air divided by speed of light in water बोलो ही आएगा फॉम रहा अब दा रपूट कीजी refractive index of water with respect to air is equal to speed of light in air कितनी है 3 into 10 कि पावर 8 meter per second speed of light in water 2.25 into 10 कि पावर 8 meter per second 10 कि पावर 8 से 10 कि पावर 8 क्या होगा पते इसको solve करना है यह क्या जाएगा 3 upon 2.25 भूलो यह पावर रूम करूंगा तो 100 ऊपर चला जाएगा 300 divided by 2 to 5 अब इसको आप लोग cancel कर लेंगे इसको solve करके मुझे बताएगे सर क्या answer आएगा यह आपका गाव है इसको पहले 15 से 25 से आप लोग cancel कर लेंगे इसको पहले 15 से इसमें कर देता हूँ 15 में 15 75 75 53 24 4 by 3 4 by 3 को cancel कर रहेंगे तो यह आदाएगा 1.33 933 यह answer आदाएगा आपके बास यह आदाएगा refractive index of water with respect to air हो जाएगा तो सर पोज करके note down करते रहेंगे next numerical के और चल रहे है numerical number 4 numerical number 4 अब इटे मैं पूरा नहीं लिखूंगा मैं symbols लिखूंगा ताकि हम जल्दी कर पाएगा वीडियो की length छोटी रही चीके देखो जरा numerical number 4 बहुत ध्यान से पटेंगे सभी बच्चे ध्यान देंगे पटे light enters from air into diamond light कहां से कहां गई है air से गई है diamond diamond यानि कि AM में incident ray incident ray जो थी वो air से कहां गई है diamond में diamond में कुन सी लाजएगी numerical number 4 चीके which has a refractive index 2.42 refractive index कितना गईवन है 2.42 which has a refractive index of 2.42 तो आम मुझे गदाओ refractive index किसका given होगा जिसमें ray of light गई है बाद में किसका है यह diamond का refractive index of diamond diamond को मैंने D से दिखा दिया with respect to क्या है air air को मैंने A से दिखा दिया चीके is equal to कितना है 2.42 चीके यह आपको given है calculate the speed of light in diamond तो speed of light in medium diamond यानि कि V D की value आपको find out करनी है यह value निकानी कैसे निकाले देखो जड़ा बताओ मुझे इसका formula क्या था refractive index का जरदी से बताओ फोच कर refractive index of diamond with respect to air formula क्या होता था speed of light in air divided by speed of light in diamond आयगा जिसका निकालते है refractive index उसकी speed आती है फोड़ा वो point at time यह 300 हो गया 242 into 10 8 meter per second अब इसको cancel कर लेंगे इसको आप लोग cancel कर लेंगे इसको fraction में निकाल लेंगे इसको अफोट कर लेंगे 300 divided by 242 clear तो यह काम कर लेंगे बच्चे तो यह आपको numerical number 4 था लोगो easy है न, formulae learn हो गई है सब जिस medium का refractive index निकालते है उसकी speed of light नीचे आती है बस ठीक है, नेक्स लेकिए, नुमेरिकल नुम्बर फाइफ, अब पता लग जाएगा, किसने सारे पॉइंट्स जो भी मैंने लिखवाए थे, वो ध्याम से देखे, जिसने वो कंचप देखे, वो इसली कर देगा, इसली स मत देखे, इसली सब्सकेवाए, तो रिकनी बाइब श्याम से लिखे, भी मैंने बникиसे, रिखे आपक देखे, आहिं। तो एर को एसे कितना है 1.33 पूछा गया वट बिल बीदा इफ्रैक्टीव इंडेक्स फूर लाइट गोईंग फॉम वॉर्टर टू एर यदि रेयु आफ लाइट वोटर से एर में जाती है वो ध्यां से देखना आप इसको रिखाएट कहां से जा रही है water से air में तो refractive index क्या होगा तो refractive index अब किसका आएगा sir air का आएगा with respect to water यहनि कि इसका उल्टा होगा है यह कहता है refractive index of water with respect to air यह कहा है refractive index of air with respect to water तो आप मुझे बताओ यह आपको calculate करना है मैंने अभी आपको बताया था sir इसका क्या करदेंगे reciprocal करदेंगे इसका मतलब क्या हुआ यह है 133 divided by 100 मैंने आपको एक concept समझाया था क्या समझाया था यह देखो refractive index of medium 2 with respect to 1 is equal to 1 upon refractive index of 1 with respect to 2 बोले यह formula बताया था भी थोटी दिल पहले तो यानिकी इसका में given water का with respect to air निकाला कि इसका air का with respect to water तो इसका या करदेंगे reciprocal करदेंगे यानिकी 133 upon 100 था इसका reciprocal करदू याफिर उस formula बताया करदू क्या आएगा यह refractive index of air with respect to water is equal to 1 upon refractive index of water sorry air water with respect to air यह आएगा जड़ा इसको solve करो यह refractive index of air with respect to water is equal to 1 divided by यह कितना था 133 upon 100 100 कहां देगा उपर क्या हो देगा 100 upon 133 इसको बिटे आप लोग solve कर लेंगे ठीके इसको solve करके मुझे बताएंगे यह आप कहां से आजाएगा इसको solve कर लेंगे दसके अभी तो numerical number 5 हो गया सेम है बिल्कुद बिल्कुद सेम है रिफ्रक्ति इंडेक्स ऑग्लास इसका रिफ्रक्ति इंडेक्स है ग्लास का इसके अभी गोईंग फॉं एर टू ग्लास यानी की एर का इतना है 3 बाइटू सब्सके ढारी थे अभी रिफ्रक्ति इंडेक्स ऑगलास फोट्याइ्ब सेमुक्क उप्रस्ट क्रवाए चजरी घ्रक और एर कग्र कंना ध। बोकल हो जाएगा क्यों हो जाएगा क्यों हो जाएगा 2 भाइट प्रोड गोट ने धालाप लो करीजिये पहले क्या थिक्षद रेटल के चीट थी यह बेच्छ और लोट करवाता हूं बाकी के भी फाइफ नुमेरिकल और आपके बच गए है तो यह 5 numerical और में जल्दी आपको करवाँगा ठीक है नेक्स लेक्चर में करवा देंगे इनको आप लोग खुद भी सोल कर सकते हैं कोई बड़ी बात नहीं है इसी है काफी नहीं भी होंगे तो भी कोई बात नहीं है सिर्फ मैं आपको करवाँगा ठीक है तो आप तक तक इतन झाली कोई।